नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Saba Shahid शेख। मैं आपको बताऊंगी उन चार नेता, अपराधी, आतंकी और जिहादी के बारे में जो आज चक्रव्यूह में फंसा है। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनका कच्चा चिट्ठा खोलूंगी। आज के वो चार नाम जो चक्रव्यूह में फंसे हैं वो है atiqueahmed के बेटे aliahmed, दूसरा है जिस्म फरोशी गैंग, तीसरे हैं nawazuddin siddiqui, चौथा है Shahi idgah. सबसे पहले बात atiqueahmed के बेटे aliahmed की। उत्तर प्रदेश के prayagraj में umeshpal हत्याकांड के बाद यूपी पुलिस के एक्शन से माफिया atiqueahmed का बेटा aliahmed खौफ में है। prayagraj के नैनी जेल में बंद aliahmed जेल में तैनात जवानों से पूछता रहता है कि अब किसका एनकाउंटर किया गया है। दरअसल umeshpal हत्याकांड के आरोपियों की धरपकड़ के दौरान हुए भिड़ंत में पुलिस ने अब तक दो आरोपियों को एनकाउंटर में मार गिराया है। बाकी आरोपियों की तलाश में पुलिस की टीम राज्य और राज्य के बाहर भी अभियान चला रही है। बता दें कि विधायक राजू पाल हत्याकांड के गवाह umeshpal की दिन दहाड़े हत्या के बाद योगी सरकार और यूपी पुलिस पूरे एक्शन में है। एक तरफ अपराधियों और उनके करीबियों के अवैध निर्माण पर एक्शन चल रहा है, तो दूसरी तरफ हत्याकांड के आरोपियों की धरपकड़ के लिए अभियान चलाए जा रहे हैं। इस दौरान भिड़ंत में umeshpal हत्याकांड के दो आरोपियों को पुलिस ने एनकाउंटर में मार गिराया है। इस एक्शन से बेखौफ रहने वाला atiqueahmed का बेटा aliahmed खौफ के साए में जी रहा है। अतीक का बेटा aliahmed इस वक्त नैनी सेंट्रल जेल में बंद है। दरअसल aliahmed जेल में सुरक्षा तैनात जवानों से एनकाउंटर को लेकर सवाल करता रहता है। दिन में कई बार वो सुरक्षा कर्मियों से पूछता है कि अब किसे टपकाया गया है। जानकारी है कि उस्मान के एनकाउंटर के बाद से बेचैन aliahmed को अपने एनकाउंटर का भी डर सताने लगा है। aliahmed सुरक्षा कर्मियों से ये भी पूछता रहता है कि उसे दूसरे जेल में शिफ्ट तो नहीं किया जा रहा। aliahmed को जेल बदलने के नाम पर रास्ते में एनकाउंटर का डर सता रहा है। aliahmed नैनी जेल में रंगदारी के एक मामले में बंद है। उसने 30 जुलाई 2022 को prayagraj कोर्ट में सरेंडर किया था। उस पर प्रॉपर्टी डीलर से 5 करोड़ रुपए की रंगदारी मांगने का आरोप है। वहीं लगातार हो रही कार्रवाई को देखते हुए उसकी हवा टाइट है। अब बात जिस्म फरोशी के धंधा करने वाले अपराधियों की। Maharashtra की mumbaipolice ने नौकरी दिलाने के नाम पर महिलाओं को ओमान ले जाकर जिस्म फरोशी में धकेलने वाले दो दलालों को गिरफ्तार किया है। दोनों दलालों ने 43 साल के एक कास्टिंग एजेंट को नौकरी के नाम पर ओमान में यौन व्यापार में धकेलने की कोशिश की थी। पीड़ित महिला ने आरोप लगाया है कि ओमान में नौकरी के नाम पर उसने इन दोनों को तीन लाख रुपए दिए थे। महिला ने इसकी शिकायत मीरा भयंदर वसई विरार में काशीमीरा पुलिस थाने में अगस्त 2022 में दर्ज कराई थी। पुलिस टीम ने इस मामले में पिछले सप्ताह एक आरोपी को पकड़ा था। आरोपियों की पहचान कर्नाटक के 46 साल के अशरफ मैदू कवीरा और घाट कोपर की 46 साल की नमिता सुनील मसूलकर के रूप में हुई है। पुलिस ने बताया कि ये पता लगाने के लिए जांच की जा रही है कि इस रैकेट में और कितने एजेंट शामिल हैं। इसके साथ ही इन लोगों ने कितनी महिलाओं को देह व्यापार में धकेला है। इस मामले में शिकायत करने वाली महिला ने कहा है कि ये उसका एनजीओ छत्रपति मराठा साम्राज्य संगठन का एक अंडरकवर ऑपरेशन था। महिला ने बताया कि कुछ पीड़ितों के परिवार इस तरह की शिकायत लेकर एनजीओ के पास आए थे। महिला ने कहा, मुझे पता चला कि एजेंटों का एक गिरोह महिलाओं को घरेलू असिस्टेंट, मॉल में एक सेल्स गर्ल, नर्स आदि के रूप में काम दिलाने के नाम पर ओमान भेज रहा था। जब महिलाएं एक बार ओमान चली जाती थी तो उन्हें देह व्यापार में धकेल दिया जाता है। महिला ने बताया, परिवारों ने हमें बताया कि विदेश में नौकरी की तलाश कर रही महिलाओं को जस्ट डायल पर एजेंटों के संपर्क नंबर मिले थे। मैंने एक नंबर पर कॉल किया और नमिता से संपर्क किया, जिसने मुझे ओमान में नौकरी की पेशकश की। मैं 27 जुलाई 2022 को ओमान पहुंची। वहां अन्य महिलाओं के वीडियो और तस्वीरें ली और हमारे दो एनजीओ सदस्यों जितेंद्र पवार और नवीन मोरे को भेजी, जो वहां रहते हैं। महिला ने बताया, जब ओमान में एजेंटों को पता चला कि मैंने क्या किया है तो उन्होंने मुझ पर हमला कर दिया। इसके साथ ही उन्होंने मुझे सात आठ अन्य महिलाओं के साथ एक कमरे में बंद कर दिया, उसमें से एसी हटा दिया और वहां से भाग गए। इसके बाद मैंने उन महिलाओं को सीधे भारतीय दूतावास जाने के लिए कहा। महिला ने कहा, हमारे एनजीओ के दो सदस्यों के साथ हमने अपना लोकेशन शेयर किया और वो आकर मुझे बचाए। हमारे एनजीओ के सदस्यों ने मुझे वहां से निकालने के लिए ओमान के एजेंटों को एक दशमलव छह लाख रुपए का भुगतान भी किया। महिला ने कहा कि उसने भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, मलेशिया और नाइजीरिया सहित अन्य अफ्रीकी देशों की लगभग सत्तर महिलाओं को देखा। महिला ने दावा किया कि ओमान में एजेंटों ने महिलाओं को चुना और उन्हें ग्राहकों के पास भेज दिया। जब महिलाएं वापस कैंप में आई तो उन्होंने बताया कि कैसे ग्राहकों ने उनका यौन उत्पीड़न किया और उन्हें पूरे दिन काम करने के लिए मजबूर किया। महिला ने कहा कि उसने पहले इस ऑपरेशन का खुलासा इसलिए नहीं किया क्योंकि वो चाहती थी कि पुलिस आरोपियों को पकड़े। महिला का कहना है कि 2 अगस्त 2022 को वो भारत लौटी तो उसने इस बारे में प्रधानमंत्री और Maharashtra के मुख्यमंत्री को पत्र लिखा। महिला का कहना है कि जब उसने Maharashtra महिला आयोग को चिट्ठी लिखी तो पुलिस ने जांच शुरू की।
अगली खबर में बात actor Nawazuddin Siddiqui की। हाल ही में Nawazuddin siddiqui ने अपनी पत्नी आलिया के इस आरोप को नकार दिया था कि उन्होंने अपनी बीवी बच्चों को घर से बाहर निकाल दिया। अब aaliya siddiqui नए आरोपों के साथ सामने आई है। उन्होंने अपने शौहर को गैर जिम्मेदार अब्बा बताते हुए कहा है कि उनके मैनेजर ने उनकी बेटी को अनुचित तरीके से गले लगाया था। उनका आरोप है कि उक्त मैनेजर ने ऐसा कई बार किया, आपत्ति जताने के बावजूद वो ऐसा करता रहा। aaliya siddiqui ने आरोप लगाया कि नवाजुद्दीन ने न सिर्फ अपनी बेटी को अपने पुरुष मैनेजर के साथ दुबई भेजा, बल्कि एक ही होटल यूनिट में उन्हें रुकने के लिए कहा। आलिया का कहना है कि ये सब उन्हें जानकारी दिए बिना और उनकी सहमति लिए बिना ही हुआ। आलिया का कहना है कि मैनेजर ने उनकी बेटी को कई बार गलत तरीके से गले लगाया, जबकि वो आपत्ति जताती रही। उन्होंने कहा कि नवाजुद्दीन इस हरकत को नकार नहीं सकते, क्योंकि उस समय ना ही वो और ना ही मैं वहां थी। aaliya siddiqui का कहना है कि इन सब के बावजूद नवाजुद्दीन अपने उस मैनेजर पर आंख बंद करके विश्वास करते रहे। वो उनकी मां होने के कारण जब उन्होंने आपत्ति जताई तो उन्हें धमकियां दी गई। आलिया का दावा है कि इस आरोप को साबित करने के लिए उनके पास कई सबूत हैं। aaliya siddiqui का ये भी कहना है कि नवाजुद्दीन अपनी राजनीतिक और आर्थिक शक्तियों का इस्तेमाल करके उनके खिलाफ केस फाइल कर रहे हैं। aaliya siddiqui ने पुलिस पर भी पक्षपात का आरोप मढ़ा। उन्होंने कहा कि उनके शौहर ने ना तो उनकी और ना ही बच्चों की कोई फिक्र की। आलिया का कहना है कि नवाजुद्दीन उनसे नहीं मिलना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपनी अम्मी से कहकर उन्हें घर से बाहर निकलवा दिया। आलिया ने एक ऑडियो क्लिप भी जारी किया जिसमें कथित तौर पर नवाजुद्दीन कहते नजर आ रहे हैं कि उन्हें अपने मैनेजर पर विश्वास है और वो चाहे तो पुलिस में भी शिकायत कर सकती है। चौथी खबर में बात Shahi idgah shri Krishna janambhoomi विवाद की। Shri Krishna janambhoomi मुक्ति निर्माण ट्रस्ट को एक बार फिर से धमकी दी गई है। Shri Krishna janambhoomi विवाद मामले के मुख्यवादी पक्षकार ashutosh pandey को धमकी दी गई है। इस धमकी में Shri Krishna janambhoomi और Shahi idgah विवाद मामले में पैरवी न करने को कहा गया है। वहीं ऐसा करने पर अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहने को कहा गया है। Shri Krishna janambhoomi विवाद के पक्षकार ashutosh pandey को धमकी देने वाले ने कहा है कि अगर उन्होंने इस केस की पैरवी करना नहीं छोड़ा तो उन्हें इसका बुरा अंजाम भुगतना होगा। धमकी देने वाला कोई मुस्लिम शख्स बताया जा रहा है। हालांकि ये पहली बार नहीं हुआ है जब उन्हें इस तरह की धमकी दी गई है। इससे पहले भी ashutosh pandey को फोन पर जान से मारने की धमकी दी गई थी। धमकी देने वाले ने खुद को पीएफआई का एजेंट बताया था और कहा था कि अगर उन्होंने मुकदमा वापस नहीं लिया तो उन्हें और उनके परिवार को जान से मार दिया जाएगा। ashutosh pandey ने धमकी मिलने के बाद इस मामले में ऑनलाइन एफआईआर दर्ज कराई थी और एसएसपी से इस मामले की उच्च स्तरीय जांच कराने की मांग भी की थी।
हालांकि ashutosh pandey को पहले भी इस तरह की धमकी मिल चुकी है, जिसके बाद उन्होंने लिखित में पुलिस से शिकायत भी दर्ज कराई थी और अब एक बार फिर से किसी मुस्लिम शख्स ने ashutosh pandey को धमकी दी है। वहीं लगातार मिल रही धमकी पर CM Yogi को खुद इस मामले में एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे बदमाशों का इलाज CM Yogi अच्छे से करना जानते हैं। फिलहाल के लिए चक्रव्यूह में मेरे साथ इतना ही। ऐसे लोगों के लिए आप क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। तो फिर इजाजत दीजिए, कल फिर कौन किसके चंगुल में फंसेगा नए मुद्दों के साथ फिर पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।